राजस्थान विधानसभा चुनाव से पहले BJP कांग्रेस की अशोक गहलोत सरकार पर हमलावर है। इस बीच आज BJP सचिवालय का घेराव किया, लेकिन इस प्रदर्शन के दौरान सियासी हलकों में चर्चाएं तेज हैं कि पूर्व सीएम और उपनेता प्रतिपक्ष इसमें नदारद रहे। चर्चा इसलिए भी हो रही है क्योंकि इससे पहले जब BJP ने जयपुर में विधानसभा का घेर किया था, तब भी पार्टी की एकता पर सवाल उठ रहे थे। वहीं आज एक बार फिर से पार्टी की एकता पर सवाल उठ रहे हैं। दरअसल आज जब Rajasthan BJP ने सचिवालय का घेराव किया तो प्रदेश की पूर्व सीएम vasundhara raje और उपनेता प्रतिपक्ष डॉक्टर Satish poonia इसमें शामिल नहीं हुए। ये दोनों नेता झारखंड और उत्तर प्रदेश में डटे हुए हैं। इसके पीछे सियासी बातें तेज हो रही हैं। आज के घेराव की कमान नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर राजेंद्र राठौर और प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने संभाली है। नरेंद्र मोदी सरकार के 9 साल पूरे होने पर सभी कई राज्यों में BJP लोकसभा पर वॉर सीटों पर अपने दिग्गज नेताओं को प्रचार के लिए लगा दिया गया है। ऐसे में लोकसभा की प्रमुख सीटों पर BJP के नेता दौरे कर रहे हैं। इसी सिलसिले में Rajasthan BJP के ये दोनों नेता झारखंड और उत्तर प्रदेश में डट गए हैं। कल BJP के महामंत्री ने भजनलाल शर्मा ने बताया था कि सचिवालय घेराव कार्यक्रम में जयपुर प्रशासनिक जिले, जयपुर शहर, जयपुर उत्तर और दक्षिण से हजारों की संख्या में कार्यकर्ता प्रदेश की सरकार के खिलाफ आवाज बुलंद करेंगे। मगर आज इन दो दिग्गज नेताओं के ना आने से यहाँ पर जोर दिखाने में दिक्कत का सामना करना पड़ा। पूर्व सीएम vasundhara raje आज झारखंड में ही 14 जून को दुमका पहुंचेंगी। यहाँ केराबनी में जनसभा को संबोधित करेंगी, फिर यहाँ से गिरिडीह जाएंगी। इस दौरान कर्णपुरा एवं झगरी में कार्यक्रम में भाग लेंगी। 15 जून को गिरिडीह में पत्रकारों से बात करने के बाद डुमरी में संपर्क से समर्थन कार्यक्रम में भाग लेंगी। वहीं Satish poonia 13 जून को संभल लोकसभा क्षेत्र के कुंदरकी में प्रबुद्ध सम्मेलन किया। उन्होंने बजुई में जनसभा को संबोधित किया। 14 जून को मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र के जसवंत नगर में सुबह साढ़े दस बजे लाभार्थी सम्मेलन, दोपहर 12 बजे मैनपुरी में प्रबुद्ध सम्मेलन और दोपहर दो बज के तीस मिनट में मैनपुरी में जनसभा को संबोधित करेंगे।